नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technicalmonu यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं WhatsApp की एक ऐसी ज़बरदस्त Setting जिसके बारे में दोस्तों आपको बिल्कुल भी पता नहीं है। और क्योंकि दोस्तों ये फीचर अभी आया है WhatsApp पर, दोस्तों कई बार होता है और आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा कि यदि कोई व्यक्ति हमें इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पर या WhatsApp पर लिंक सेंड करता है तो कई बार क्या होता है, जैसे ही हम उस लिंक पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों हमारा जो अकाउंट है, मोबाइल है, वो दोस्तों हैक होने में टाइम नहीं लगता है। तो WhatsApp ने क्या किया है, अपने फ़ोन को हैक होने से बचाने के लिए, यानी आपके फ़ोन की सिक्योरिटी के लिए एक ऐसा फीचर लेकर के आया है दोस्तों जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि ये लिंक फर्जी है या ये लिंक काम की है या काम की नहीं है। क्योंकि फ्रॉड लिंक के थ्रू दोस्तों आप लिंक पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो दोस्तों फिर आपका अकाउंट खाली भी हो सकता है। बैंक अकाउंट की भी बात कर रहा हूं दोस्तों मैं, आपका फ़ोन का जो डेटा है वो तो जा ही सकता है, लेकिन आपका बैंक अकाउंट भी खाली हो सकता है। तो वो क्या है, सबसे पहले आप हमें फॉलो कर लीजिए, video को सेव करके अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा यदि आप हमें फेसबुक इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो। और यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर दीजिएगा। आपको दोस्तों WhatsApp पे जाना होता है। अब WhatsApp पे जैसे ही आप जाओगे तो यहाँ पे थ्री डॉट्स पे आप क्लिक कीजिएगा, सेटिंग्स पे क्लिक कीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही प्राइवेसी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एडवांस्ड सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे disable link previews, यहाँ पे आप इसको ऑन कर दीजिएगा। अब इससे क्या होगा, आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, to help protect your IP address from being inferred by third party website, previews for the links you share in chats will no longer be generated. तो दोस्तों यहां पर जब कोई लिंक शेयर करता है, आप उस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों उसके पास में आईपी एड्रेस चले जाते हैं। इसी तरीके से व्हाट्सअप कॉलिंग से भी ये काम होता है, आईपी एड्रेस चोरी होने का। तो आप अपने आईपी एड्रेस को छुपाना चाहते हैं तो यहाँ पे ये व्हाट्सअप कॉलिंग का ये फीचर है, इसको भी यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि इससे भी आईपी एड्रेस आपका ट्रेस कर सकता है कोई भी व्यक्ति। ठीक है, तो यहाँ पे ये लिंक वाला जो ऑप्शन है ये बहुत जरूरी है दोस्तों, इसको आपको ऑन जरूर करना है, क्योंकि जब आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो ये आपको बता देगा दोस्तों कि ये लिंक सही है या गलत है, और इस लिंक के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। और या तो वो ओपन ही नहीं होगी दोस्तों लिंक, यदि आप उस पर क्लिक करेंगे और वो फर्जी लिंक होगी तो। ठीक है, तो ये ऑन कर दीजिएगा, इससे आपके WhatsApp अकाउंट की सिक्योरिटी बढ़ी रहेगी दोस्तों, और आपका डेटा चोरी नहीं होगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी फ़ोन से रिलेटेड, और आपके फ़ोन में जो डेटा है सब कुछ सेफ रहेगा दोस्तों। तो मेरा तो यही कहना है, इन दोनों फीचर्स को आप ऑन कर दीजिएगा, जिससे आपका आईपी एड्रेस कोई भी व्यक्ति ट्रेस नहीं कर पाएगा।
और आपको पता है अच्छे से कि आईपी एड्रेस यदि किसी को पता चल जाता है तो क्या हो सकता है, ये आपको अच्छे से पता होगा दोस्तों, इसलिए आप इन दोनों को ऑन कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली नई video में, तब तक के लिए बाय बाय।